तो RVNL का मैनेजमेंट हमारे साथ जुड़ गया है। शेयर में आज हम बढ़िया तेजी देख रहे हैं, ऑर्डर बुक भी अच्छी है और लगातार कंपनी को ऑर्डर मिल भी रहे हैं। कंपनी के नतीजों के साथ साथ ऑर्डर बुक, ग्लोबल कारोबार में विस्तार, इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं RVNL के Director Operations Rajesh Prasad. Rajesh ji, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे सर, जो अभी ऑर्डर आपके पास आ रहे हैं, अगर हम पिछले साल भर की बात करें तो इसमें जो डोमेस्टिक ऑर्डर हैं उनका शेयर कितना है, जो इंटरनेशनल ऑर्डर आ रहे हैं उनका शेयर कितना है, और क्या जो इंटरनेशनल ऑर्डर आ रहे हैं उनके मार्जिन आपके लिए बेहतर होते हैं?
ओके, तो आपने एक साथ बहुत सारे नमस्कार अभिषेक जी, डिम्पी कालरा जी भी शायद हैं आपके चैनल में।
जी।
तो आपने एक साथ बहुत सारे क्वेश्चन कर दिए।
हाँ जी, हाँ जी सर।
तो सबसे पहला क्वेश्चन आपने पूछा कि आपके ऑर्डर्स कितने आए हैं। तो अभी आज के डेट में मेरे पास ऑर्डर बुक जो है करीब 85,000 करोड़ का है। और हमने, अगर आप ये देखेंगे बिजनेस डेवलपमेंट का, तो हमने 286 बिड्स लास्ट फाइनेंशियल ईयर में ड्रॉप किए, total cumulative I am talking about, और हमें 1,50,000 करोड़ का ये टोटल अमाउंट था, जिसमें मेरा जो सक्सेस रेट था ये करीब 24-25% था। एंड अभी हम जो फॉरेन सेगमेंट्स की बात कर रहे हैं, सी ये all together it is a very new field. अगर आप देखेंगे तो पहला जो बिजनेस हमें मिला था इंडिया में वो अक्टूबर 21 में मिला था। पहला जो ओवरसीज प्रोजेक्ट्स मिला था वो 23 जनवरी में मिला था। अभी हम एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दो प्रोजेक्ट्स है, एक है बोत्सवाना रेलवे में जो करीब 2000 करोड़ का है, जो एक ममाबला टू सम साउथ अफ्रीका में सम प्लेस है जिसको कनेक्ट करता है, एक नामीबिया में है वो भी करीब इसी अमाउंट का होगा। इसमें हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट में अभी हम शॉर्टलिस्ट हुए हैं। फॉरेन प्रोजेक्ट्स में हम साउथ अफ्रीका में, ओमान में, यूएई में, मालदीव में हमारे ऑफिसेस खुल गए हैं। अभी चूँकि ये we are not very old in this business, we are trying to get large number of projects. अभी हमें सोलर प्रोजेक्ट्स में दो प्रोजेक्ट्स मिले थे विदेश में, जो कि हमने एक कंपनी जेजीपीएल के साथ में एक में कंसोर्शियम अरेंजमेंट किया था और एक में जेवी अरेंजमेंट के साथ किया था। छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स थे, एक किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया में था और एक रिपब्लिक ऑफ उज्बेकिस्तान में था। सो ये फॉरेन में भी प्रोजेक्ट्स अभी हम आई कर रहे हैं। We are trying our level best to get more and more orders, but ये जो आप परसेंटेज के टर्म्स में ब्रेकअप आप जो चाहते हैं वो रेडिली मेरे पास अवेलेबल नहीं है, बट डोमेस्टिक ऑर्डर्स ज्यादा हैं।
हाँ हाँ,
अब अगर आप बोलेंगे कि आपका हाँ हाँ।
कोई कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं सर, आपसे हम ऑर्डर का पूरा लेखा जोखा आराम से ले लेंगे सर। आपने इतना बता दिया, इससे ही हम समझ गए आप क्या कहना चाहते हैं। अच्छा राजेश सर, <clears throat> एक तो देखिए देश के प्रधानमंत्री ने ना एक पॉइंट बोला है, वो कहते हैं रेल भी होगा और विकास भी होगा, और आपकी तो कंपनी का नाम ही है रेल विकास, दोनों नाम ही एक जैसे हैं, और ऐसा हो नहीं सकता कि रेल भी और विकास भी और आपकी कंपनी ना चले। बहुत बेहतरीन रिटर्न आपने दिया है। और आ, मैं थोड़ा ना आपसे आउटलुक के बारे में पता करना चाहता हूँ कि कंपनी की आगे योजना और कैसे है, क्योंकि मान लीजिए सेम सरकार रिपीट होती है एग्जाम्पल के लिए, तो फिर आप क्या-क्या करोगे, पहला पॉइंट।
हम्म।
और एक और चीज़ सर, राजेश सर, ये मेरा निजी तौर पर मानना है, पॉलिसी बनाए कोई और, चलाने के लिए तो मैनेजमेंट ही होती है, और आपसे बढ़िया मैनेजमेंट शायद RVNL को मिलेगी नहीं, क्योंकि आपके दौरान ही शेयर बहुत बढ़िया से चला है। तो राजेश सर, आपका अपना रोल और मैनेजमेंट का, माफ़ कीजिए कंपनी का रोल क्या रहने वाला अगले 2-4 साल में?
तो आपने रेल विकास के बारे में एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे दिया। तो आपके जो चैनल का जो नाम स्वदेश है ना, तो इससे एकदम घर वाली फीलिंग आती है।
हम्म।
घर जाने की खुशी अलग होती है और घर जैसी जगह और कोई नहीं होती है।
हाँ, हाँ। <laughs>
ठीक है। तो आपने एक आउटलुक बात किया, फिर आपने मैनेजमेंट का बात किया, फिर आपने मेरे बारे में भी कुछ बात किया।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
तो देखिए, पहले मैं अपनी कंपनी के बारे में बताते हैं।
हाँ, हाँ।
कंपनी जब कोविड आया था तो पूरा वर्ल्ड है सो बेसिकली सेकंड अप हो गया था, एंड उस कोविड पीरियड में भी हमारी कंपनी ने जबरदस्त परफॉर्म किया और पिछले फाइनेंशियल ईयर के रिजल्ट को उसने ब्रेक किया। और आप डे टू डे में जो भी आपके जो प्रॉब्लम्स होते हैं ना, सबका सोल्यूशन गीता में आपका लिखा हुआ है। तो पहले मैं अपने बारे में बताता हूँ। एक मैं इंटरव्यू में गया था, तो उसमें हमसे पूछा गया कि आप एक सेंटेंस में आप बताइए कि आप क्या हैं। Then I said I am a very simple, sincere, God loving, God fearing, passionate person and believe that work is worship. तो अगर आप ईश्वर से डरिएगा ना तो बाकी किसी से आपको डरने की जरूरत नहीं है। और दूसरी जो कर्म भूमि होती है ना, कर्म भूमि की दुनिया में श्रम सभी को करना है, भगवान सिर्फ लकीरें देता है, रंग आपको और हमें ही भरना है। तो आ, मैं यहाँ पे एक गीता का श्लोक आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ, जो कि आ, हमारे जो मेट्रो मैन हैं श्रीधरन सर, वो भी इसको काफ़ी बार रिपीट किए हैं और लोग इसको बहुत सी जितने भी छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स हैं ना, सबका हल गीता में लिखा हुआ है। तो उसमें I am not talking about the leadership of chapter 3 shloka 21 और, आ, आ, और भी बहुत सारे श्लोक हैं। तो एक श्लोक है जो कि बहुत ही अच्छा है और हमें हमेशा याद रखना चाहिए। ये श्लोका है चैप्टर 18 का श्लोका 26, which says मुख संघो नंगवादी धृतुसा समन्विता सिद्ध सिद्धियो निर्विकारा कर्ता सात्विक उच्यते, मतलब संग या आसक्ति से रहित, अहंकार से रहित, धैर्य व उत्साह से युक्त, सफलता और असफलता के विकारों से रहित, ऐसा कर्ता सात्विक कहा जाता है। इसका सिंपल सा मीनिंग ये होता है कि you should not bother about the result, outcome, the fruit may be there, may not be there, do with full throttle, full dedication and sincerity, results अपने आप आपको मिलेंगे। और ये मैं ये श्रीधरन सर का ये जो श्लोका है ना, इसको मैंने पता नहीं कितनी बार सुन लिया है। अब ये आउटलुक की अब अगर आप बात करते हैं तो I can tell you 24-25 में we are having an outlook of 23,000 crore plus of top line, bottom line 1600 to 1700 crore. We are eyeing an order book of 1 lakh crore. We want to enter into the business at least in 4-5 more countries. एक अभी फाइनेंशियल एक्सप्रेस में एक आर्टिकल आया था कि 2013-14 में आपके क्या नंबर्स थे। हाईवे 91,000 किलोमीटर्स था, अभी 1,46,000 है। रूरल रोड 3,80,000 किलोमीटर्स थे, अभी 7,55,000 है। एयरपोर्ट्स पहले 70s थे, अभी 160 है। उस तरह के वो 6-7 स्टैटिस्टिक्स थे। तो इसको हमने भी अपने RVNL के लिए वर्क किया। तो 2013-14 के बाद इसका जो टॉप लाइन था वो 2500 करोड़ से कम था। आज हमारा टॉप लाइन करीब करीब 22,000 करोड़ टच कर रहा है। बॉटम लाइन उस समय एक सौ सत्तावन करोड़ था, आज मेरा 1500 करोड़ टच कर रहा है। प्रोजेक्ट एक्सपेंडिचर उस समय 15,000 करोड़ था, आज मेरा 1,60,000 करोड़ टच कर रहा है। नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स उस समय हमने केवल 40 किए थे, अभी हम 150 के ऊपर चले गए, 152 हुआ। उस समय टर्नकी प्रोजेक्ट हमने 2 किए थे, अभी 19 किया।
जी।
So there is a complete growth, और ये हम हर साल पिछले साल के कंपैरिजन में इंप्रूव कर रहे हैं।
hmm. हम्म।
तो आने वाला टाइम मैं आपको इतना बता सकता हूं, ये पाथ ऐसे ही चलेगा, ऐसे ही कंटिन्यू करेगा, मार्केट भी अप्रिशिएट कर रहा है।
जी।
एंड uh, आप लोगों का भी इसमें बहुत बड़ा सहयोग है कि आपने इस कंपनी पे बहुत विश्वास जताया है। हमारे इन्वेस्टर्स के लिए we are thankful for them.
नहीं नहीं राजेश जी, बहुत अच्छे रिटर्न्स आपकी कंपनी ने दिए हैं। नमस्कार, मैं सृष्टि बात कर रही हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। ना ही सिर्फ नतीजों पे आपने बात की, सुबह सुबह मैं कहूँ एनलाइटमेंट भी हमारा किया, अच्छे श्लोक पंक्तियाँ, ये सभी पॉजिटिव एनर्जी जो है आपने हम, हमें भी दी और साथ ही हमारे दर्शकों को भी दी। पर राजेश जी, जिस तरीके से आप ग्रोथ पाथ की बात कर रहे हैं, भरोसा तो पूरा कायम है, पर हम समझते हैं कि जो वंदे भारत ट्रेन्स हैं, जिस तरीके से हम रेलवे का अपग्रेडेशन होते हुए देख रहे हैं, उसका प्रोटोटाइप आपने कहा है कि सितंबर 2025 तक हो जाएगा तैयार। तो उसके बारे में आपसे और टाइमलाइंस के बारे में जानना चाहेंगे कि प्रोटोटाइप तो तैयार हो जाएगा, इसके बाद की प्रक्रिया आगे कैसे बढ़ेगी और साथ ही रेवेन्यू पोटेंशियल आप इस पूरे वंदे भारत ट्रेन से किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, ये आप अगर पुराने अगर कोई इन्वेस्टर्स कॉल या कोई इंटरव्यू वगैरह देखे होंगे तो उसमें हम लोगों ने ये प्रोजेक्ट किया था कि हमने एक मॉकअप के लिए, there is a company in Goa, Messrs Kineco, हमने उनको ऑर्डर दिया है। They have already made the mockup, almost ready हो गया है। मई में उसका पहला इंस्पेक्शन होगा एंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि जून में ये कंप्लीट हो जाएगा। So the mockup part is likely to be over by the month of June, and then the production can start uh, from November 24. The first prototype we are expecting by September 2025, and then uh, every year we are supposed to manufacture 12 numbers in first year and then second uh, year 18, and then subsequently 25 years. इस particular project में we have already infused equity to the extent of 151 crore. As I had earlier said, this will be manufactured at Latur. That particular factory was also constructed by us. And then we are going to have the maintenance uh, at three depots, uh, Jodhpur, New Delhi, and uh, near some Bangalore. So these three depots are getting upgraded. So what I see is that the project is more or less in timeline, and it has got a comprehensive maintenance component for 35 years. These rakes are designed for 35 years. These are the sleeper coaches, aerodynamically designed, and uh, basically it is an indigenous, uh, an effort of the Make in India, Atmanirbhar Bharat, and uh, we are having a share of 25%. So things are in on track, and we expect that the mock-up will be concluded in June, and the manufacturing will, the first prototype will, the manufacturing will start, I said, in the month of, say, November, November, October. September, September, sorry. First prototype should start by September.
Okay sir, Rajesh sir बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. जब भी आप आते हैं हमेशा अच्छा लगता है, इनफैक्ट आपको सुनना भी अच्छा लगता है और आपसे सवाल पूछना हमें और अच्छा लगता है।
Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much. जल्दी आपसे वापस मुलाकात होगी और जब भी अगली मुलाकात होगी तो आप हमको एक श्लोक और सुनाएंगे, इसी वादे के साथ छोड़ूंगा सर, नहीं तो ऐसे नहीं छोड़ेंगे हम आपको।
हाँ, हाँ, जरूर, जरूर, जरूर। अरे, आप ऐसे भी बुला लीजिए, मैं आके सुना दूंगा आपको।
बोलिए।
ठीक है, नमस्कार।
चलिए सर, ठीक है सर, ये हमारा हो गया डन। तो आप इसी तरह से हमारा मार्गदर्शन हमें भी करते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you, thank you very much sir, thank you very much. चलिए एक छोटा सा ब्रेक ले लें हम भी।